अस्सलाम वालेकुम guys, welcome back to my channel. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ mutton dum biryani recipe instant तरीके से। तो चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ मैंने एक कुकर में ऑयल ऐड किया है, उसमें मैंने बड़ी इलायची, लौंग, ज़ीरा और ये मटन है। अब मैं इसमें अपना मटन ऐड कर दूँगी, लहसुन अदरक का पेस्ट। मटन को हमें अच्छे से भून लेना है लहसुन अदरक के साथ। देन इसमें हम टमाटर ऐड करेंगे, हल्दी पाउडर, लाल मिर्च पाउडर, धनिया पाउडर, गरम मसाला पाउडर, नमक और ये शान का बिरयानी मसाला, दो से तीन हरी मिर्च, दही। गोश्त को हमें बहुत अच्छे से भून लेना है, बहुत ही अच्छे तरीके से। अब हम इसमें पानी डालकर पाँच से सात सीटी लगा लेंगे। गाइस, ये मैं बहुत आसान तरीके से आपको बता रही हूँ। तो यहाँ हम एक पैन में प्याज फ्राई कर लेंगे। तो प्याज हमारी ब्राउन हो गई है, तो अब हम इसे निकाल लेंगे। और देखिए गोश्त हमारा भुन चुका है। तो अब हम इसे ना थोड़ा सा पानी खुश्क कर लेंगे इसका और थोड़ी सी प्याज इसमें ऐड कर देंगे। यहाँ पर हम चावल की प्रिपरेशन कर लेते हैं। तो मैंने एक पॉट में पानी ऐड किया है, उसमें बड़ी इलायची, छोटी इलायची, ज़ीरा, दालचीनी, लौंग, नमक और थोड़ा सा ऑयल ऐड कर देंगे। और देखिए यहाँ पर हमारा पानी खुश्क हो चुका है। तो बस यहाँ मैंने अपने चावल ऐड कर दिए हैं। इसे हम नाइन्टी परसेंट कुक कर लेंगे। और इसमें अब बॉयल आ गया है तो मैं थोड़ा सा लेमन ऐड कर दूँगी। और चावल देखिए हमारे नाइन्टी परसेंट पक चुके हैं। टेन परसेंट हम दम लगाएँगे। तो यहाँ पे मैंने एक लेयर लगा ली है चावल की। तो इसमें मैं अपनी फ्राई की हुई प्याज, हरी मिर्च, हरा धनिया और अपना गोश्त ऐड कर देंगे, यानी कि मटन अच्छे से। और अब चावल की लेयर लगाएँगे एक और, फिर प्याज ऐड करेंगे, हरा धनिया, हरी मिर्च, हाफ़ लेमन ऐड कर देंगे और फूड कलर। तो बस यहाँ पर हम 10 से 15 मिनट का दम लगाएंगे। तो 10 मिनट का मैंने यहाँ दम लगा दिया और देखिए बिरयानी मेरी बनकर रेडी है, एकदम परफेक्टली चावल बनकर तैयार हुए हैं। एक बार मैं आपको चला कर दिखाती हूँ। ये देखिए एकदम खिला खिला चावल बनकर तैयार हुआ है माशाल्लाह। और खुशबू तो आप बनाएंगे ना तभी आपको पता चलेगा। और ये बहुत ही आसान तरीके से बनने वाली है, इंस्टेंट ना ही इसमें मैरिनेशन की ज़रूरत है, एक दो घंटे रखने की कोई ज़रूरत नहीं है। आप एकदम हाथ के हाथ बनाइए जिस तरीके से मैंने बनाया है और इन्जॉय कीजिए। आई होप आपको मेरी ये रेसिपी अच्छी लगी हो। अच्छी लगी हो तो please like, share and subscribe to my.